हेलो ऑल, तो आज मैं अपनी मम्मी की इस साड़ी के साथ makeup look क्रिएट करने जा रही हूँ। और जब मैं घर गई थी तो मैं अपना एक ब्लैक कलर का ये ब्रोकेड वाला ब्लाउज़ लेकर गई थी। मुझे ऐसा लग रहा था कि ये ब्लाउज़ ज़्यादातर साड़ियों पर चल जाएगा और इसका देखिए इसके साड़ी के साथ एकदम परफेक्ट मैच आ रहा है। तो इस साड़ी पर यानी ऑरेंज कलर की साड़ी के साथ हम पार्टी वेयर makeup look आज देखेंगे। तो मैंने अपना फेस वॉश कर लिया है और skin care करेंगे। तो सबसे पहले मैं अपने लिप्स को हाइड्रेट कर रही हूँ। वैसलीन का लिप बाम अप्लाई कर लिया है मैंने। इसके बाद मैं सीरम अप्लाई कर रही हूँ अपने फेस पर, जो कि है गार्नियर का bright complete vitamin C serum, और इसको अपने फेस पर अप्लाई करके अच्छे से इसको पैटिंग मोशन में अप्लाई कर लेंगे, जिससे स्किन में ये अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। गर्मी के मौसम में जो भी प्रोडक्ट जो है सूट करने वाले होंगे वही मैं आपको आज दिखा रही हूँ। तो इसके बाद मैंने ममाअर्थ का ये राइस वाटर एंड नियासिनामाइड वाला सनस्क्रीन जेल यूज़ किया है। अगर आप बहुत ज़्यादा क्रीम्स वगैरह यूज़ नहीं करना चाहते हो और दिन का makeup कर रहे हो तो आप सनस्क्रीन का यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने लिया है इनसाइट का ये प्राइमर और इसको अप्लाई कर रही हूँ मैं। जो भी प्रोडक्ट्स मैं अप्लाई कर रही हूँ आप देख रहे होगे मैं तुरंत तुरंत यहाँ पर लगा रही हूँ, बट वेट करके लगाना है। यहाँ भी मैं कैमरा रोक कर वेट कर रही थी और उसके बाद अप्लाई कर रही थी। एक साथ ही सारे प्रोडक्ट्स नहीं अप्लाई कर लेने होते हैं, नहीं तो सारा मिक्स मिक्सअप हो जाता है, फिर आपके फेस पर स्वेट ज़्यादा आएगा। एक से दो मिनट और वेट करेंगे प्राइमर लगाने के बाद। इसके बाद मैं FACESCANADA का ये foundation यूज़ कर रही हूँ। इसका शेड नंबर आप देख सकते हो या फिर मैं मेंशन कर दूँगी स्क्रीन पर। इसको सबसे पहले डॉट्स में अपने फेस पर, नेक पर अप्लाई कर लेना है और उसके बाद मैं यहाँ पर इसको एक डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ। तो अच्छे से आप टाइम लगाकर इसको ब्लेंड कीजिए। और ये जो makeup वीडियो है इसका फाइनल जो लुक है इसका, उसकी जो पिक्चर थी वो मैंने आप सबके साथ शेयर करी थी और आप सबने बहुत ज़्यादा पसंद किया था। अभी तो मैं वापस आ गई हूँ घर, बट ये वाला जो makeup वीडियो है ये मैंने घर पर शूट किया था। और ये आ, मैं शुगर पॉप का कंसीलर ले रही हूँ, ज़ीरो टू नंबर शेड है इसका, और इसको मैं अपने जो आईलिड्स हैं उस पर अप्लाई कर रही हूँ और थोड़ा थोड़ा सा मैं डिफ़ाइन कर रही हूँ अपनी आईब्रोज़ को। अंडर आइज़ पर भी मैंने इसको अप्लाई कर लिया है और अपनी आईब्रोज़ के ऊपर एंड नीचे इसको अप्लाई कर रही हूँ और इसके बाद इसको हम ब्लेंड करेंगे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। तो आराम से लीजिएगा, टाइम लगा कर कीजिएगा, क्योंकि आईब्रोज़ के पास जो है थोड़ा सा शार्प दिखाने के लिए हम इसको यूज़ करते हैं जब भी हम कंसीलर अप्लाई करते हैं, तो जिससे कि जब आप आईब्रोज़ फिल करते हो या फिर आप आईब्रोज़ फिल करने के बाद भी कंसीलर को इस तरीके से अप्लाई कर सकते हो, तो उससे जो आईब्रोज़ हैं हमारी शार्प दिखाई देती हैं। इसके बाद मैंने दूसरी आइज़ पर भी इसी तरीके से कंसीलर को अप्लाई कर लिया था, ब्रिज ऑफ नोज़ पर एंड अपने चिन एरिया पर भी इसको अप्लाई कर लिया है और सब जगह पर इसको डैम्प ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं ब्लेंड कर लूँगी।
तो अच्छे से मैंने अपना foundation एंड कंसीलर दोनों ही ब्लेंड कर लिए हैं और इसके बाद मैं अप्लाई करूँगी माई ग्लैम का ये सुपर सीरम कॉम्पैक्ट पाउडर और काफ़ी अच्छा जो है इसका कवरेज है और बहुत अच्छे से ये makeup बेस को सेट भी कर देता है। तो इसको मैं अप्लाई कर रही हूँ अपने डैम ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। मुझे ऐसा लगता है ना जब भी मैं मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से कॉम्पैक्ट पाउडर अप्लाई करती हूँ बहुत अच्छे से सेट करता है मेरे जो है बेस makeup को। तो मुझे अच्छा लगता है इसको यूज़ करना। अभी एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको भी I am sure ज़रूर पसंद आएगा। बस ये कि बार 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 जो है कॉम्पैक्ट पाउडर में इसको डिप करना पड़ता है, बट बहुत अच्छे से ये अप्लाई करता है। तो इसको भी मैंने अप्लाई कर लिया है अपने ईयर्स और नेक पर भी। इसके बाद आईब्रोज फिल करने की बारी आती है। तो यहाँ पर मैं ये स्विस ब्यूटी का ज़ीरो फोर नंबर पैलेट ले रही हूँ, eye shadow palette, ultimate eye shadow palette है इसका नेम। और इससे ये जो चॉकलेटी ब्राउन शेड आपने देखा उसको मैं अप्लाई कर रही हूँ। और मैं यहाँ पर बता रही हूँ कि जो भी आपकी आईब्रोज़ का शेप है उसके हिसाब से आप इसको फिल कीजिए। फ्रंट में जैसे अपवर्ड मोशन में हेयर होते हैं तो उस तरीके से जो है ब्रश को चलाइए और बाकी फिर जिस तरह से उनका शेप है उस पर अप्लाई कर दीजिए। अभी यहाँ पर मैंने ब्यूटी ब्लेंडर ले लिया जो मैंने यूज़ किया था, उसके बैक साइड से मैं इसको थोड़ा थोड़ा सा डैब डैब कर रही हूँ अपनी आईब्रोज़ पर, जिससे कि जो भी एक्सेस लग गया हो अगर eyeshadow पाउडर तो वो निकल जाए और नेचुरल से दिखाई दे eyeshadow. इसके बाद एक फ्लफ़ी ब्रश पर ये एक मैंने ऑरेंजिश काइंड ऑफ शेड ले लिया है क्योंकि मेरी साड़ी ऑरेंज कलर की है। इसको मैं अपनी क्रीज एरिया पर अप्लाई कर रही हूँ और अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। तो इसको ब्लेंड करना है, थोड़ा सा कॉर्नर पे वी का शेप देना है और क्रीज पर अप्लाई करना है थोड़ी दूर तक, तो ट्रांजिशन तक भी आप इसको ले जा सकते हैं। इस तरीके से फ्लफ़ी ब्रश से आप अप्लाई करेंगे तो परफेक्टली लग जाता है। इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ ममा अर्थ का ये कोल और इससे मैं एक आईलाइनर ड्रॉ कर रही हूँ। इसको हमें ड्रॉ करना, थोड़ा सा थिक अप्लाई कीजिएगा और इसको अप्लाई करने के बाद हम इसको एक थिक पेंसिल ब्रश की हेल्प से थोड़ा सा स्मच कर लेंगे। यहाँ पर जो मैं I look create करने जा रही हूँ वो प्रॉपर स्मोकी आई नहीं है, बट थोड़ा सा brown kind of smokey eye मैं क्रिएट करने जा रही हूँ क्योंकि ऑरेंज कलर की साड़ी के साथ मुझे ऐसा लग रहा अच्छा लगेगा। तो उसमें मैंने वापस वो जो डार्क शेड ले लिया जो मैंने आईब्रोज फिल करने के लिए यूज़ किया था सेम पैलेट से, और उसको मैं काजल के साथ थोड़ा सा ऊपर तक जो है अप्लाई कर रही हूँ। थोड़ा सा अप्लाई करेंगे बार बार, मतलब थोड़ा थोड़ा सा आप लेते रहिएगा जिससे कि वो एरिया पर थोड़ा सा डार्क हो जाए और स्मोकी सा लुक आए। तो मैं जैसे देख रहा हूँ आप बार बार सा लेकर उसको थोड़ा थोड़ा सा डार्क करने की कोशिश कर रही हूँ। इसके बाद मैं ये तीनों शेड ले रही हूँ और उसको जो शेड पहले अप्लाई किया था उसे थोड़ा सा ऊपर और अप्लाई करूँगी और अच्छे से ब्लेंड करूँगी। तो इससे थोड़ा सा मतलब ट्रांजिशन सा आता है, नीचे सबसे डार्क, उससे ऊपर थोड़ा सा, उससे लाइट, उसके बाद थोड़ा सा लाइट, उसके बाद से वापस से जो हमने सबसे पहले शेड लिया था ऑरेंज काइंड ऑफ, उसको लेकर वापस से क्रीज के पास अप्लाई कर लेंगे जिससे कि कोई भी हार्श लाइन आई शेडो के बीच में नहीं आएगी। जो भी एक्सेस आपका गिर गया हो आइज़ के नीचे वो आप डस्ट ऑफ कर दीजिए। और उसके बाद काजल को लेके मैं अपनी लोअर वाटर लाइन के पास भी इसको अप्लाई कर रही हूँ। थोड़ा सा थिक अप्लाई करेंगे काजल को और इसके बाद काजल के नीचे मैं ये जो कॉर्नर में ब्रिक काइंड ऑफ शेड है इसको एक पेंसिल ब्रश की हेल्प से काजल के नीचे स्मोक आउट कर दूंगी। तो इस तरीके से अप्लाई कर लें। इसके बाद मैंने लिया है मार्स का ये फैबुलैश मस्कारा और इसकी दो दो कोट इसकी अपर एंड लोअर आईलैशेस पर यूज़ करेंगे। तो अब आप देख सकते हो कितना सुंदर लुक आ रहा है, दोनों आइज़ में कितना फ़र्क लग रहा है। इधर की आइज़ काफ़ी बड़ी बड़ी से दिखाई दे रही हैं और नॉर्मल जो है जिसमें makeup नहीं है वो काफ़ी छोटे दिखाई दे रही हैं। तो यहाँ पर मैंने दोनों आइज़ पर makeup कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर शुगर का ये फेस पैलेट लिया है, इसका ये कॉन्टूर शेड लेकर अपने फेस की कॉन्टूरिंग कर रही हूँ। तो कॉन्टूरिंग करते समय आपको अपना फेस इस तरीके से जो है रखना है, थोड़ा सा आगे की तरफ इस तरह से आप लिप्स को करोगे तो आपको अपने चीक्स पर लाइन अपने आप से दिखाई दे जाएगी कि आपको एक शेडो सा दिखाई दे रहा है, वहीं पर आपको कॉन्टूर को अप्लाई करना है और अच्छे से ब्लेंड कीजिए। चिन एरिया पर भी इसको मैंने अप्लाई कर लिया है, दोनों साइड में प्रॉपर टाइम लगाकर आप इसको ब्लेंड कीजिए, बहुत ज़्यादा अमाउंट में मत यूज़ कीजिएगा। यहाँ पर मैं नोज़ की भी कॉन्टूरिंग कर रही हूँ और अपने फोरहेड पर भी इसको अप्लाई कर रही हूँ। इसके बाद मैंने यहाँ पर रेनी का ये डुओ ब्लश पैलेट लिया है और उसका ये जो पीची शेड है उसको लेकर मैं अपने चीक्स पर अप्लाई कर रही हूँ एक ब्लश ब्रश की हेल्प से। अब सेम पैलेट से मैं हाइलाइटर ले रही हूँ और अपने फेस के हायर पॉइंट्स पर मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने इसको अपनी ब्रॉ बोन पर अप्लाई कर लिया है, अपनी ब्रिज ऑफ नोज़ पर, थोड़ा सा फोरहेड पर अप्लाई कर लिया है और अच्छे से ब्लेंड भी करते जा रही हूँ। ऐसा नहीं कि एक जगह पर लगाकर आप छोड़ दें, अच्छे से ब्लेंड ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद चीक्स के हायर पॉइंट्स पर अप्लाई कर रही हूँ, थोड़ा सा क्यूपिड बो पर और थोड़ा सा चिन एरिया पर मैंने इसको अप्लाई कर लिया है। तो फेस makeup हो जाता है कंप्लीट। और अगर आप चाहें तो इस जगह पर सेटिंग स्प्रे का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं सेटिंग स्प्रे नहीं लेकर गई थी तो मैंने नहीं अप्लाई किया है। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये जो साड़ी मैंने मम्मी की यूज़ करी थी इसके मैचिंग कोई भी लिपस्टिक मेरे पास नहीं थी, ज़्यादातर पिंक, मजंटा और रेड काइंड ऑफ शेड में लेकर गई थी। बट मैंने यहाँ पर कुछ जुगाड़ करके शेड बनाया था, तो वो मैं आपको अगर आप चाहोगे तो मैं किसी अलग वीडियो में बताऊंगी कि अगर आपके पास जो है मैचिंग शेड नहीं है किसी साड़ी की लिपस्टिक का तो आप किस तरीके से वो शेड तैयार कर सकते हो। तो मैंने जुगाड़ करके लिपस्टिक का शेड तैयार कर लिया और आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा मैच कर गया है। तो बस ये रहा मेरा फाइनल लुक। आई होप आप सबको पसंद आया होगा। साड़ी भी मुझे बहुत अच्छी लग रही थी और आप सबने भी बहुत ज़्यादा लाइक किया था जब मैंने इसको अपने फेसबुक पर शेयर किया था तो। और आप देख सकते हैं कि ब्लाउज़ भी कितना अच्छा मैच कर रहा है, ऐसा लग रहा है इसी साड़ी के साथ का है। तो कभी भी कहीं जाएं तो आप ऐसा कर सकते हो कि एक अपना ब्लैक ब्लाउज़ है या रेड कलर का ब्लाउज़ है वो आप लेकर जा सकते हो। और अगर आपका मन करता है कि आप किसी और की साड़ी पहनो, मम्मी की या सिस्टर की, तो आप इस तरीके से उसको पहन सकते हैं, क्योंकि सबके ब्लाउजेज सेम साइज़ के नहीं होते हैं, बट साड़ी ऐसी होती है आप किसी के भी यूज़ कर सकते हो। तो आई होप आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। आगे भी बने रहिएगा ऐसे ही। तब तक take care and thank you for watching.